पैसा ज़्यादा बढ़ता है वहाँ क्राइम आ जाता है। किसी भी शादी, party, night club, India cricket match जीतती है तब भी एक पंजाबी गाना पीछे बजता है।
sony liv के नए शो chamak के डायरेक्टर हमारे साथ हैं रोहित जुगराज चौहान जी। क्या कहेंगी, बहुत ही you know बहुत ही खास यूनिक एक सीरीज़ नज़र आ रही है जहाँ पर म्यूज़िक you know की जान है इस शो की। क्या कहेंगे, कैसी रही है जर्नी, कहाँ से इसकी शुरुआत हुई और ऐसा एक कंटेंट कैसे सोचा आपने?
I think uh, समय की पुकार थी। <laughs> It was the need of the time because पूरा हिंदुस्तान जब पिछले साल uh, बहुत बड़ी एक ट्रेजेडी हुई, सिद्धू मूसेवाला जो हमारे एक लेजेंडरी सिंगर थे उन्हें मार दिया गया, तो पूरा हिंदुस्तान उस uh, उस एक इंसिडेंट से जागा कि पंजाब की म्यूज़िक इंडस्ट्री में क्राइम है। पर क्या है ना, हम लोग थोड़ा लेट जागे क्योंकि हमें हमेशा से पता है कि पंजाब की म्यूज़िक इंडस्ट्री में क्राइम रहा है और बहुत पेनफुल होता है जब किसी आर्टिस्ट को उसकी आर्ट के पीक पर, चरम सीमा पर मार दिया जाता है, स्पेशली उसके चरम सीमा पर परफॉर्म करते हुए मार दिया जाता है। आर्ट और वायलेंस, आर्ट और खून खराबा, दहशत, इसका कोई लेना देना नहीं है, होना चाहिए भी नहीं। इस कारण से ये कहानी मैं कहना चाहता था और इसमें बहुत सारे गेस्ट अपीयरेंसेस हैं, बिना किसी चीज़ का नाम लिए, बिना किसी वारदात का नाम लिए, एक काल्पनिक कहानी है जिसको बहुत मनोरंजक तरीके से बुना गया है। मेरी पूरी राइटर्स की टीम और मैं आ, इस कहानी पर डेढ़ साल तक काम किया। पूरा एक राइटर्स रूम था जिसमें मेरे मुख्य राइटर्स सागर हैं, एस फ़कीरा मेरे साथ, मैं हूँ, हमारे बाकी राइटर्स अविनाश, विजय, गौरव हैं, गीतांजलि मेरी वाइफ हैं जिन्होंने स्टोरी मेरे साथ पेन डाउन करी शुरू से। जब हम ये लिख रहे थे तब तक सिद्धू मूसेवाला जी वाला हत्याकांड नहीं हुआ था। हमारे एपिसोड दो में उनकी गेस्ट अपीयरेंस थी। हर एपिसोड में एक एक गेस्ट अपीयरेंस है, सो उनकी गेस्ट अपीयरेंस थी। मुझे अभी भी, अभी तक भी वो नाम लिखा हुआ है उस स्क्रिप्ट पर। sony को भी जब स्क्रिप्ट सबमिट करी, क्योंकि तब उनसे फ़ोन पे बात हुई थी, हमने आ, मैं मिलना नहीं कभी, दुर्भाग्य रहा मैं मिल नहीं पाया। लेजेंड थे वो, लेजेंड हैं, हमेशा रहेंगे। आ, बाकी <clears throat> मेरे बहुत सारे करीबी दोस्त आ, जैसे गिप्पी गिप्पी गरेवाल, उन्होंने सपोर्ट किया है इस सीरीज़ को। वो स्पेशल गेस्ट अपीयरेंस है। बाकी Mika Singh, M C Square, Kanwar Grewal, Afsana Khan, Asees Kaur, बहुत सारे अनगिनत नाम गेस्ट अपीयरेंस है। बट सिद्धू मूसेवाला जी रह गए, उनसे फ़ोन पे बात हुई थी, उन्होंने कहा था बिल्कुल करूँगा, लेकिन फिर उसके बाद गेस्ट अपीयरेंस, जस्ट एक गेस्ट अपीयरेंस होती। और जब हम तीजा सुर, एक बहुत बड़ी म्यूज़िक कंपनी है इस शो में, तीजा मतलब तीसरा, सुर मतलब so F minor, F sharp, F sharp, Teeja Sur, Teeja काला। अगर आप देखते हैं काला और सफ़ेद होता है ना हारमोनियम में या पियानो में, एक काला एक सफ़ेद, सो तीजा काला मतलब एफ शार्प, उसके ऊपर तीजा सुर हमने बनाया है। तीजा सुर एक फिक्टिशियस काल्पनिक म्यूज़िक इंडस्ट्री, पंजाब की सबसे बड़ी म्यूज़िक इंडस्ट्री ऐसा करके, आ, और उसके अंदर गेस्ट अपीयरेंसेस हैं सबकी। तो वही है, दुर्भाग्यवश सिद्धू जी के साथ काम करने का मौका नहीं हो पाया, पर I just hope इसके थ्रू जो हम कहानियाँ कहना चाह रहे हैं आ, उससे एक जागरूकता है। पंजाब में, पंजाब की म्यूज़िक इंडस्ट्री में एक्सटॉर्शंस, क्राइम हमेशा से रहा है, दुनिया के सामने अब आ रहा है, पर रहा हमेशा से है, आ, सालों से। आ, उस एक वर्ल्ड के बारे में ये कहानी कहनी बहुत ज़रूरी है I feel, और उसको इंटरेस्टिंग रखना एक इंटरेस्टिंग तरीके से, एक काल्पनिक तरीके से कहना बहुत ज़रूरी है, जिसके अंदर कुछ भी हम रियल नाम, रियल तथ्य, रियल लोग कुछ भी आ, ना टारगेट कर रहे हैं, ना हमारा, हम देश सुधारने, समाज सुधारने के लिए नहीं निकले हैं। हम एक एंटरटेनिंग, एनग्रॉसिंग कहानी, एक ऐसी दुनिया की जिस दुनिया की झलक आपने बाहर से देखी है, अब वो झलक आप अंदर से देखेंगे चमक के साथ।
अ, साथ ही अगर कंटेंट की बात की जाए, जहाँ की आपने बताया कि सिद्धू मूसेवाला ऐसा स्पेशल अपीयरेंस करने वाले थे, तो you know कि क्या बातचीत हुई थी, क्या वो भी इन चीज़ों से सफ़र कर रहे थे पहले, you know कि आपकी जो बातचीत हुई थी you know वो इंसिडेंट के पहले हुई थी, उनका क्या व्यू था, उनको पता था ये कंटेंट कैसा है या क्या, क्या दिखाना चाहते हैं आप?
नहीं, सो यहाँ पर मैं एक चीज़ बिल्कुल क्लियर करना चाहूँगा, वो मेरे दोस्त नहीं थे, मैं उन्हें जानता नहीं था। मैंने तो as a director to an artist उन्हें अप्रोच किया था। तो अ, बहुत हंसमुख तरीके से उन्होंने बात करी थी, बस इतना ही होता। और हमने बात करी थी एक कि ਜਿੱਦਾਂ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਭਾਜੀ ਇਹ ਇਹ ਕਰਕੇ ਇਹ ਕਨਸੈਪਟ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਨਸੈਪਟ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ ਸੀ। और मैं क्या कि जो पंजाबी में जैसे कहते हैं, तो मैं हिंदी में अगर बोलूँ तो फिर हमने कहा था उन्हें क्या आप इसका हिस्सा होना चाहेंगे एक गेस्ट अपीयरेंस में, तो उन्होंने कहा था अरे वाह बिल्कुल, और बस ऐसे इतनी सी ही बात हुई थी। उन्हें मिलने का सौभाग्य कभी नहीं हुआ।
साथ ही जो रिस्पॉन्स मतलब जो पंजाबी इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं या फिर कनाडा में भी हैं कई सारे सिंगर जो जिनके गाने यहाँ पर हम बड़े ही प्या, प्यार से सुनते हैं, उनकी क्या रिस्पॉन्स है इस कहानी से, वो एक्टर्स कितना रिलेट कर पा रहे हैं, you know कि जैसा कि फ्रिक्शन स्टोरी है बट वो कितना रिलेट कर पा रहे हैं?
बहुत रिलेट कर पा रहे हैं और कनाडा से थोड़े अंडरग्राउंड सिंगर्स, जिसको अंडरग्राउंड म्यूज़िक कहते हैं, अंडरग्राउंड म्यूज़िक वो होता है जिसको स्टूडियो रिलीज़ नहीं करता। इसको आप प्लीज़ अंडरग्राउंड का ये मतलब नहीं कि वो अंडरग्राउंड है या गैंगस्टर्स हैं, ऐसा कुछ नहीं है। पर कनेडियन सिंगर्स ने जो जो सहा है, uh, बहुत सारे कनेडियन सिंगर्स हमें सपोर्ट कर रहे हैं। एक बहुत अच्छे सिंगर हैं वहाँ पे, इंडिपेंडेंट आर्टिस्ट हैं फ़तेह, उनका एक बहुत अच्छा गाना है आ, हमारी सीरीज़ में, उठ काले चल उठ, मतलब चल उठ और अब कुछ करके दिखा, नासी माँ नासी बाप। तो वो जिस तरीके से वहाँ पे सिंगर्स बहुत स्ट्रगल करके बड़े हुए हैं, वो भी इसमें दर्शाने की कोशिश करी है हमने। और आर्ट का ना किसी भी मतलब राजनीति से, पॉलिटिक्स से आ, सरोकार नहीं होता, मतलब मुझे नहीं लगता कि होना चाहिए भी। सो मैं किसी भी पॉलिटिक्स या किसी भी आइडियोलॉजी में ये नहीं बिलीव करता हूँ। मैं बस एज एन आर्टिस्ट एक बात कहना चाह रहा हूँ संगीत की, म्यूज़िक की, हम वही कहना चाह रहे हैं।
ग्रेट, तो जल्दी इस you know कि sony liv पर हम देख पाएंगे, लेकिन अंदर कुछ डर कुछ है, नर्वसनेस, क्योंकि you know content ऐसा है जब कुछ चीज़ें बाहर आएंगी तो कुछ ना कुछ विवाद या कुछ कंट्रोवर्सी होगी, इसका भी डर रहता है अंदर?
विवाद तो अब देखिए कि अगर आज मैंने करेले की सब्ज़ी खाई थी उस पर भी विवाद हो सकता है अगर <laughs> होना है तो। तो विवाद आ, होगा या नहीं, इससे, इस बात से डर कर आप आर्ट नहीं बना सकते। देश को नुकसान नहीं होना चाहिए, बस सिर्फ इतनी बात है। हम सब भारतीय हैं और ये हमारा देश है, इससे, इसमें हम जागरूकता रहें, जो चीज़ें गलत हो रही हैं वो ना हो। मोदी जी हमारे प्रधानमंत्री हैं, एक ऐसा इंसान जो किस्मत से मिलता है, ये मैं बहुत स्ट्रांगली बिलीव करता हूँ, बहुत स्ट्रांगली, कि वो आ, ऐसे प्रधानमंत्री हैं जो इस देश को आगे लेके जा रहे हैं। हमको उनके विजन को सपोर्ट करना है कुछ, और साथ में एज एन आर्टिस्ट मुझे अपने आप से ट्रू रहना है। तो मैं वो चीज़ कहना चाह रहा हूँ जो मुझे लगता है ऑडियंस सुनने के लिए तैयार है।
साथ ही you know कि जैसे कि कनाडा की बात हुई तो क्या लगता है कि पूरा कनाडा अब you know कि इंडिया आ ही चुका है आपके शो के माध्यम से, तो रिश्ते भी बेटर हो जाएंगे, क्योंकि पिछले कुछ महीनों में हमने देखा कि रिश्ते वैसे नहीं रहे हैं।
म्यूज़िक हमेशा दिल जोड़ता है, रिश्ते जोड़ता है, तो मुझे लगता है कि ये जो म्यूज़िक हम लेके जा रहे हैं वो आ, फिर से सब कुछ अच्छा करेगा।
ग्रेट, फाइनली क्या कुछ कहना चाहेंगे, अब शो जल्दी स्ट्रीम होने वाला है तो उन्हें क्या कुछ मैसेज देना चाहेंगे जो व्यूअर्स है यहाँ से लेकर पूरी दुनिया तक?
मैं बस इतना ही कहना चाहूँगा कि किसी भी आर्टिस्ट को अपना आर्ट जब उसकी पीक पर होता है या जब वो चरम शिखर पर होता है अपने आर्ट के और लोगों के सामने स्टेज पर गा रहा है या पेंटिंग्स की एग्जीबिशन है, कैमरे के पीछे का आर्ट, कैमरे का सामने का आर्ट, जब एक आपका बच्चा कविता भी सुनाता है ना आपको, तो वो वो आर्ट है, उस वक्त वो आर्टिस्ट है। उसका हौसला अफजाई करिए, तालियां बजाइए। आर्टिस्ट इसी चीज़ के लिए ज़िंदा रहता है, आर्टिस्ट को मारिए मत।
Thank you so much Rohit ji हमसे बात करने के लिए। उम्मीद करते हैं सात दिसंबर को चमक की चमक पूरी दुनिया देखेगी। Thank you so much हमसे बात करने। कैमरामैन आलोक दुबे के साथ मैं उमर शुक्ला, Aaj Tak, मुंबई।
रोहित जी, आपके साथ पहला इंटरव्यू मैं करना चाहता हूँ। मेरा नाम है मुकेश छाबड़ा और मैं Aaj Tak में पहली बार इंटरव्यू कर रहा हूँ रोहित जुगराज का, जो कि मेरा बहुत बहुत अच्छा डायरेक्टर है।
मुकेश छाबड़ा जी,
मुझे रोहित इस शो के आइडिया के बारे में बताओ, कैसे आपके दिमाग में आइडिया आया?
यार क्या हुआ था कि फ्रैंकली जब सिद्धू मूसेवाला जी और ये सब you know उनका वो ट्रेजेडी हुआ एंड the, तो आई रियलाइज्ड कि पूरा भारत जो है, पूरा भारतवर्ष अब वेकअप हुआ है जो आर्टिस्ट पंजाब में फेस करते हैं उस एक प्रॉब्लम को। मतलब वो एक्चुअली वो प्रॉब्लम वहाँ कैंसर जैसे है, लाइक अ कैंसर वो स्प्रेड हुआ है आर्ट के अंदर और दीमक की तरह खा गया है, स्पेशली म्यूज़िक को। क्या होता है कि जहाँ पर पैसा ज़्यादा बढ़ता है वहाँ क्राइम आ जाता है। पंजाब के म्यूज़िक इंडस्ट्री में ये है। आप अगर आज देखिए, आप किसी भी शादी party, night club, India cricket match जीतती है तब भी एक पंजाबी गाना पीछे बजता है। उसके कारण ना जो पैसा सर्कुलेट होता है वो आप अंदाज़ा में ही लगा सकते हो, करोड़ों में है, लाखों की भी बात नहीं हो रही है। फिर जहाँ पर, जहाँ भी पैसा होता है वहाँ क्राइम आता है, बहुत क्लियर सी बात है इसमें, मतलब मैं कोई नई बात कह नहीं रहा हूँ इसमें। और उस क्राइम के कारण फिर चीज़ें, फिर रिवेंज, फिर बदले, फिर इक्वेशंस ख़राब होती हैं, तो इस एक्सटेंट तक कि उस आर्टिस्ट का भी मुंह बंद करने के लिए धमकियाँ आती हैं, मार दिया जाता है, तो एक्सट्रीम है। सो मुझे लगता है कि ये कहानी बहुत पहले बननी चाहिए थी। ये फिक्शन है पूरा, इसमें किसी के कुछ नाम लिए या ये किया कंट्रोवर्सी, वो सब मैं कुछ नहीं चाह रहा। हम चाहते हैं आप सच्चाई को देखें, लेकिन एक मनोरंजक अंदाज में, फिक्शन के तौर पे, नाटकीय रूपांतर जिसको कहते हैं, और बस एंटरटेन्ड हो, म्यूज़िक देखें, सच्चाई देखें कैसा हो रहा है साथ में, और एनग्रॉस्ड भी रहें। ये कारण था इस कहानी को बनाने का।
और ये भी हमें मालूम चला कि ये पहला ऐसा शो है जहाँ पर 28 गाने हैं, तो म्यूज़िक के साथ जो तालमेल है इस शो का, उसके बारे में कुछ बोलना चाहेंगे?
या thank you Mukesh, आपने बिल्कुल सही पकड़ा। और ख़ुद मुकेश इतने अच्छे आर्टिस्ट, इंडिया के the biggest casting director हैं, सो इन्होंने प्रोसेस में मेरा साथ जो दिया, जो कास्टिंग करी है वो मतलब I can't tell you how brilliant it has been.
इसमें 28 गानों की ये जो बात है, क्योंकि पंजाबी म्यूज़िक इंडस्ट्री पे बेस्ड है, सो वो गानों के बिना पॉसिबल नहीं था पंजाब की म्यूज़िक इंडस्ट्री। तो हमने सोर्स क्यूरेट किए और ये अलग अलग पाँच पाँच से सात डिफरेंट म्यूज़िक डायरेक्टर्स हैं, म्यूज़िक कंपोजर्स, दो बहुत बड़े नामचीन बॉम्बे से और तीन पंजाब से। सो उन सब के साथ ये सोर्स करके अट्ठाईस गाने और चौदह म्यूज़िक आर्टिस्ट्स, और फिर ये एल्बम बनी है चमक के पूरी सीरीज़ की। दो पार्ट्स में एल्बम है, दो पार्ट में सीज़न वन है चमक का। तो ये सब अट्ठाईस गाने आप ऐसे एंजॉय कर सकते हैं। हर एक का फ्लेवर अलग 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 है। इसमें सूफ़ी से लेके हिप हॉप तक, इसमें पंजाब का लोकल पॉप से लेके नज़म और गज़ल तक सब है।
क्या बात है, बहुत अच्छी बात है। तो हमारे साथ थे रोहित जुगराज जो कि डायरेक्टर है, जो डायरेक्टर हैं chamak series के, sony liv पे आने वाले हैं। और रोहित बताइए, शो आने कब वाला है?
सात दिसंबर 2023 चमक ड्रॉप्स, सात दिसंबर 2023 चमक, और उसमें आप डिम्पी के कैरेक्टर को देखेंगे।
लेकिन इस वक्त बात रोहित जुगराज की हो रही है। इन्होंने बहुत ही बेहतरीन शो बनाया है। हमारी सबकी नज़रें इस शो पे है। आप सब भी शो को एंजॉय कीजिए। सात दिसंबर को आने वाला है sony liv पर। Thank you so much guys.
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक करें, कमेंट देके अपनी राय ज़रूर दें और ऐसे ही एक्सक्लूसिव कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर करें। नाम तो आप सब जानते ही हैं ना, saas bahu aur betiyaan, जहां हम लेकर आते हैं आपके लिए नॉन स्टॉप एंटरटेनमेंट।